नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel spiritual sparkle में। आज हम बात करेंगे कि सुन्दरकांड करने का सही तरीका क्या है, सुन्दरकांड पढ़ने की शुरुआत कहाँ से करनी चाहिए और किस विधि से करना चाहिए, और पाठ पूर्ण होने के बाद हमें क्या करना चाहिए, और जानेंगे एक ऐसा उपाय जिसके करने से होंगी सारी बाधाएं दूर और मिटेंगे सारे कष्ट। सुन्दरकांड में ऐसी कौन सी चौपाई है जिसे पढ़ने से होती है सभी मनोकामनाएं पूर्ण। और आज हम इस बात पे भी चर्चा करेंगे कि क्या सुन्दरकांड का महत्व किसी विशेष दिन पर है, क्या महिलाएं sunderkand ka path कर सकती हैं और कैसे हमें पूर्ण फल की प्राप्ति होगी। रामचरितमानस एक दिव्य ग्रंथ है। श्री रामचरितमानस में कुल सात कांडों का उल्लेख है। इन सात कांडों को मोक्षदायिनी कहा गया है। इसमें सुन्दरकांड का विशेष महत्व है क्योंकि इसमें हनुमान जी की दिव्यता का वर्णन विभिन्न तरीके से किया गया है। सुन्दरकांड में दिव्य शक्तियां हैं जिसका अनुभव हम इसे पढ़कर ही कर सकते हैं। सुन्दरकांड का पाठ अगर विधि पूर्वक संकल्प लेके किया जाए तो यह और भी प्रभावशाली हो जाता है। पाठ के पूर्व में सर्वप्रथम अपनी मनोकामनाओं को अपने मन में कहते हुए संकल्प लें, फिर गणेश आदि देवताओं की पूजन करें। तत्पश्चात भगवान श्री राम का पंचोपचार विधि द्वारा पूजन करें और उनका ध्यान करें और षोडशोपचार विधि द्वारा श्री हनुमान जी का पूजन करके एकाग्र मन से उनका ध्यान करें। तत्पश्चात हनुमान जी का बीज मंत्र का पाठ 108 बार करें। फिर श्रद्धा भाव सहित sunderkand ka path आरंभ करें। sunderkand ka path शुरू करने से पहले किष्किंधा पाठ के उनतीसवें दोहे के बाद से ही पाठ की शुरुआत करें। सुन्दरकांड को अगर दैनिक जीवन में जोड़ लिया जाए तो सभी मनोकामनाओं की पूर्ति होती है। अब हम जानते हैं कि सुन्दरकांड का पाठ हम किसी विशेष दिन ही कर सकते हैं या किसी भी दिन कर सकते हैं। तो सुन्दरकांड के बारे में लगभग सभी धर्माचार्यों का मत है कि इसका पाठ किसी भी दिन किया जा सकता है। बस ये ध्यान रखें कि राम जी का स्मरण आवश्यक है, क्योंकि स्वयं हनुमान जी ने ही राम भगवान से आशीर्वाद लिया था कि जहां पर आपका नाम लिया जाए, आपकी कथा हो, मैं वहां वहां पर उपस्थित रहूं, जिससे मैं आपके और आपके नाम के हमेशा समीप रह सकूं। तो चलिए अब जानते हैं कि क्या महिलाएं भी सुन्दरकांड को पढ़ सकती हैं। तो जी हाँ, महिलाएं भी सुन्दरकांड का पाठ कर सकती हैं। कहीं भी रामायण में ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि महिलाओं को सुन्दरकांड का पाठ नहीं करना चाहिए। अब हम जानते हैं कि हम सुन्दरकांड का पूर्ण फल प्राप्त कैसे करें। तो पूर्ण फल प्राप्त के लिए हमें अपने साथ एक पात्र में जल भर कर रखें और संपूर्ण पूजा के दौरान उस पात्र को ढक कर रखें। पूजा समाप्त होने के बाद स्वयं भगवान जी की उपस्थिति के कारण यह जल अभिमंत्रित हो चुका है। अब इसे स्वयं लें और अपने परिवार को भी दें। जानते हैं कि सुन्दरकांड में ऐसी कौन सी चौपाई है जिसको पढ़ने से मनुष्य की सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इस चौपाई को 11 दिन तक लगातार 108 बार करने से मनुष्य की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए और इसी प्रकार की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। धन्यवाद।